हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने वाला हूँ veikk का creator pop S six four zero pen tablet. और ये फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे ग्राफिक्स पेन टैबलेट है, जिसका प्राइस भी फ्रेंड्स बहुत ही कम, लो प्राइस पे, मतलब लो बजट पे आते हैं। और यहाँ पे फ्रेंड्स इसका प्राइस आप देख सकते हैं फोर एट नाइन नाइन यहाँ पे लिखा है, लेकिन फ्रेंड्स इसका प्राइस जो मुझे पड़ा है वो टू थाउजेंड अराउंड पड़ा है। और फ्रेंड्स इसको मैंने अमेजन से परचेस किया है। और यहाँ पे फ्रेंड्स इसका स्पेसिफिकेशंस दिया गया है, तो इसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं ए सिक्स फोर जीरो इसका मॉडल नंबर है। इसका डायमेंशन यहाँ पे दिया गया है two hundred eighteen into one hundred thirty into nine M M. और इसका फ्रेंड्स जो प्रेशर सेंसिटिविटी है वो eight thousand one hundred ninety two यहाँ पे दिया गया है। और इसका फ्रेंड्स जो वर्किंग एरिया है सिक्स इंटू फोर इंचज़ का है, तो यहाँ पे ठीक ठाक आपको कम चल जाएगा, इतना बड़ा नहीं है, छोटा है, लेकिन फ्रेंड्स कम चल जाएगा। और इसका जो पीपीएस है यहाँ पे 290 पीपीएस यहाँ पे दिया गया है, मतलब इसमें फ्रेंड्स आपको सरफेस पे बहुत ही अच्छा यहाँ पे फील आएगा। और इसका जो रेजोल्यूशन है 5080 एल पी आई इसका रेजोल्यूशन है। और फिर इसका जो ड्राइवर है वो आपको veikk डॉट कॉम से इसको डाउनलोड करना पड़ेगा। और फिर इसका अगर कॉम्पेटेबिलिटी की बात करता हूँ तो विंडोज़ 11, 10, 8, 7 सभी में कॉम्पेटेबल है। और मैक ओएस की अगर बात करता हूँ तो 10, 12 सभी में कॉम्पेटेबल है। और फिर इसको अगर आप लिनक्स पे भी यूज़ करते हैं, क्या क्रोम 88 पे यूज़ करते हैं तो भी ये कॉम्पेटेबल है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। और फिर इसको अगर मोबाइल के साथ कनेक्ट करके यूज़ करते हैं तो एंड्रॉइड 6 और लेटर पे सभी पे कॉम्पेटेबल है। तो फ्रेंड्स बॉक्स के अंदर आपको आपका डिवाइस यहाँ पे मिल जाते हैं और इसके साथ एक बड़ा सा यहाँ पे यूएसबी केबल आपको मिल जाते हैं जो बहुत ही लंबा है। तो यहाँ पे आपको डिस्टेंस का कोई भी इशू नहीं आएगा। और ये बहुत ही थीन है, आप देख सकते हैं बहुत ही लाइट वेट है। और यहाँ पे पीछे आप देख सकते हैं मेड इन चाइना यहाँ पे लिखा है। और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको पैड मिल जाते हैं, रबर का पैड आपको मिल जाते हैं। तो आप अगर टेबल टॉप पे रखते हैं तो वहाँ पे सरफेस पे एक ग्रिप यहाँ पे पकड़ लेते हैं, तो कोई भी यहाँ पे स्लिप होने का चांसेस नहीं होते हैं। और उसके साथ यहाँ पे क्विक स्टार्ट गाइड आपको दिया गया है, तो आप अगर इसको पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। यहाँ पे जो एक्स्ट्रा जो पिन्स दिया गया है, इसका जो निब्स दिया गया है, उसको आप कैसे चेंज कर सकते हैं वो यहाँ पे दिखाया गया है। और यहाँ पे फ्रेंड्स नीप कुछ एक्स्ट्रा आपको दिया गया है, उसके साथ यहाँ पे नीप पिन जो क्लिप होते हैं वो रिमूवर जो क्लिप होते हैं वो आपको दिया गया है। और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको दो यूएसबी आपको मिल जाते हैं, एक आपका सी टाइप का और दूसरा आपका नॉर्मल जो माइक्रो यूएसबी है वो आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो दोनों ही मोबाइल पे आप कनेक्ट कर सकते हैं, आप अगर मोबाइल पे कनेक्ट करना चाहते हैं। और सबसे जो मेन जो चीज़ है इसका जो पेन है फ्रेंड्स, यहाँ पे बैटरी लेस यहाँ पे पेन दिया गया है, दो बटन्स यहाँ पे आपको मिल जाते हैं इरेज करने के लिए। क्या आप यहाँ पे इसको अगर चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए फ्रेंड्स आप इसको यूज़ कर सकते हैं कि कोई भी फंक्शन यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं। और ये बहुत ही हैंडी है, बहुत ही लाइट वेट है, तो यहाँ पे आपको कोई भी हाथ में परेशानी नहीं होगा ड्राइंग के वक्त या कोई भी राइटिंग जब आप कर रहे हैं तो उस टाइम आपको कोई भी परेशानी नहीं होगा।
तो अभी फ्रेंड्स चलिए मैं इसको मैं लैपटॉप के साथ कनेक्ट करके और मेरा मोबाइल के साथ कनेक्ट करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो लैपटॉप पे आप डायरेक्टली इसको यूज़ कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैं डायरेक्ट यूज़ करके दिखा रहा हूँ विदाउट डाउनलोड, क्योंकि फ्रेंड्स मेरा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो यहाँ पे 11 अभी यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ 11 पे यहाँ पे डायरेक्ट यूज़ हो रहे हैं, मतलब कोई भी सॉफ्टवेयर डाउनलोड ना करके भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे प्रेशर सेंसिटिविटी अगर आपको चाहिए, मतलब उसको अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पे क्या करना होगा, इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है veikk dot com, वहाँ पे आपको जाना पड़ेगा। वहाँ पे आपको डाउनलोड जो टैब है यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपका जो डिवाइस का जो मॉडल है उसके हिसाब से आपको यहाँ पे सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना होगा। और इसको अगर आप मोबाइल के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना होगा, यहाँ पे मेरा U S B C type है तो यहाँ पे मैं उसके साथ यहाँ पे कनेक्ट करता हूँ और यहाँ पे U S B on screen keyboard यहाँ पे आपको इसको टैप करना और उसके बाद आप यहाँ पे अगर ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली ड्रॉ हो जाएगा। तो यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पे अगर आप मोबाइल यूज़ करते हैं तो यहाँ पे आपका जो स्क्रीन है उसको वर्टिकली रोटेट कर देना होगा और उसके बाद आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से स्मूथली अंडू भी हो रहे हैं। और यहाँ पे मेरा ड्राइंग कुछ अच्छा नहीं है, लेकिन फ्रेंड्स मैं कोशिश करता हूँ यहाँ पे एक ड्रॉ करने के लिए। यहाँ पे एक एलिफेंट का फेस यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ तो ये अच्छा नहीं हुआ है। और अभी फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आप लिखना चाहते हैं, कोई भी टेक्स्ट लिखते हैं तो भी आप बहुत ही अच्छी तरीके से इसके ऊपर आप स्मूथली आप इसको यूज़ कर सकते हैं और कोई भी परेशानी आपको नहीं होगा। और ये पेन बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे वर्क कर रहे हैं। तो अगर आप एक बिगिनर से अभी अभी आप डिजिटल ड्राइंग स्टार्ट किया है तो आप इसको परचेस कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, पहले टाइम पे ज़्यादा इन्वेस्ट करना सही नहीं है, तो इसके लिए फ्रेंड्स आप पहले इसको आप परचेस कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। जब आप इसके ऊपर बहुत ज़्यादा आप प्रोफेशनल हो जाते हैं उसके बाद ही आप महंगे जो टैबलेट्स होते हैं उसको आप परचेस कर सकते हैं। अकॉर्डिंग टू मी फ्रेंड्स, मैं मेरा जो ओपिनियन है वो मैं यहाँ पे रख रहा हूँ। तो फ्रेंड्स आप अगर इसको परचेस करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं मेरा वीडियो डिस्क्रिप्शन पे डाल दूंगा, तो आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आप ऐसा ऐसा वीडियो को आप मिस करना नहीं चाहते हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और इस वीडियो को एक लाइक करना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो पे आपके साथ फिर से जुड़ूंगा एक नया वीडियो लेके। तब तक के लिए गुड बाय।